Hello everyone, welcome back to my channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ Kitchen tips लेकर आई हूँ, साथ ही साथ कुछ ऐसे आइडियाज़ लेकर आई हूँ जो आपके काम को आसान बनाएंगे, साथ ही साथ आपके समय और पैसे की बचत भी करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह का जो मास्क होता है ये हम सभी के घरों में पड़ा ही होता है, एक दो तो ज़रूर होगा, हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ। तो इसका आज हम ना बहुत अच्छा इस्तेमाल करने वाले हैं। मेरे किचन में भी ना इस तरह का एक दो मास्क पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा चलिए इसका हम कुछ रीयूज़ करके देखते हैं। और सच में इसका जो रीयूज़ मैंने किया ना वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था। तो फ्रेंड्स, मास्क को आपको लेना है और जो किनारा होता है ना वहाँ पे हमको इसको कट करना है। इसको कट करने के लिए पहले आप ये इलास्टिक को निकाल लीजिए, उसके बाद ऊपर से जब आप कट करेंगे ना तो इसमें से एक वाइट सा आपको तार निकलेगा। अभी आपको मैं निकाल के दिखाऊंगी तब आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके का वो तार होता है। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके का वाइट वाला तार होता है। इस तार को ना हमें धीरे से निकाल लेना है। मैंने थोड़ा ज़ोर से किया था तो इसीलिए वाइट वाला पोर्शन थोड़ा निकल गया था और ये तार दिख रहा है आपको, ये वाला तार थोड़ा रह गया था। आप अच्छे से निकालोगे तो पूरा ये वाइट वाइट सा निकल जाएगा। अच्छा, इसका हम क्या यूज़ करने वाले हैं, तो चलिए इसका हम क्या यूज़ करेंगे बताती हूँ। वीडियो देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का जो हमारे पास चार्जर होता है या प्रेस का वायर होता है या कोई भी केबल होगा, आपको उसको ऑर्गेनाइज करना हो तो ये जो तार होता है ना ये बहुत अच्छे से हमारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज रखता है। इसको आप लीजिए और गोल गोल लपेट लीजिए और बहुत अच्छे से जो आपका तार है ना वो ऑर्गेनाइज हो जाएगा। जैसे आपको टाइट करना है वैसे आप इसको कर सकते हो। तो है ना कितना अच्छा हमने इससे ऑर्गेनाइज कर लिया और ये बिल्कुल भी मैसअप नहीं होगा। और उसके बाद फ्रेंड्स, इसी में ना एक इलास्टिक भी रहता है जिसे हम लगाते हैं। अब इस इलास्टिक का भी हम यूज़ कर सकते हैं चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो चलिए इसे भी मैं कट करके दिखाती हूँ, इसका भी आप इस्तेमाल कहाँ कहाँ कर सकते हो। तो आप लगा दो इसमें छोटा सा गठान, ठीक है। अब इसके बाद ना आप इस केबल के वायर को भी इससे बांध सकते हो अगेन रबर की तरह। आप चाहो तो अपने घर के कर्टन्स को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हो, आप चाहो तो कोई भी चीज़ हो जिसे आपको बंच में रखना हो तो उसमें भी आप इसको एज ए रबर ऑर्गेनाइज कर सकते हो। तो इस तरीके से कोई भी पुराना मास्क होगा ना ऐसा वाला आपके पास, तो आप इस तरीके से उसे फेंकने से पहले इस्तेमाल कर सकते हो। अब ये जो रह गया है रैपर, इसका भी इस्तेमाल हम कर सकते हैं, जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में ज़रूर शेयर करूँगी। अगर आइडिया पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। अब चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आज की बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल टिप्स। तो फ्रेंड्स, प्याज प्याज हमारे किचन में एक ऐसी चीज़ है ना जिसे हम डेली का डेली यूज़ करते ही हैं। अब जो नहीं खाते हैं उनका तो नहीं बोल सकती, बट जो प्याज और लहसुन खाते हैं ना उनके लिए उनके किचन में डेली प्याज का इस्तेमाल होता ही होता है।
अब आज मैं प्याज को कट करने के आपको ना, करने को लेके आपको दो तीन आइडियाज़ बताऊंगी। ये आइडियाज़ फ्रेंड्स स्पेशली उनके लिए बहुत यूज़फुल होगा जो हमारे बच्चे बैचलर्स होते हैं, जो कॉलेज में होते हैं, जो हॉस्टल्स में होते हैं, या जो जिन्होंने मतलब नई नई गृहस्थी बसाई है, जिनके पास बहुत सारे टूल्स नहीं है वो, या जो अभी किचन में नया नया काम कर रहे हैं, उनको ज़्यादा काम का आइडिया नहीं है, तो उनके लिए ये वाला आइडिया बहुत यूज़फुल है। अब जैसे प्याज होता है फ्रेंड्स, प्याज हम चाकू से तो कट करते ही हैं, बट इस तरीके से जब हम पतले पतले स्लाइसेस की हमको ज़रूरत पड़ती है ना, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो ये जो पोटैटो पिलर होता है, इनका इस्तेमाल आप कर सकते हो प्याज को इस तरीके से स्लाइस करने के लिए। आप देख सकते हो कितने इजीली हमारे जो प्याज के लच्छे हैं वो निकल आए हैं। इनका इस्तेमाल लच्छे वाले प्याज में पकौड़े बनाने के लिए आप फटाफट से कर सकते हो। नए हो ना तो इससे आपके हाथों को कटने का भी डर नहीं है और बहुत ईजिली आप कितने सारे प्याज हो इस तरीके से कट कर सकते हो और सारे प्याज जो है ना वो एक जैसे निकलेंगे आपके लच्छे। तो है ना, इस पिलर से कितने अच्छे से हमारे जो प्याज की लच्छे हैं वो निकल आते हैं। तो ये आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अच्छा चलिए दूसरा तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जैसे कि आप ना हॉस्टल में हो, कॉलेज में हो या कहीं भी पिकनिक वगैरह में गए हो, आपके पास चाय चाकू नहीं है, नाइफ़ नहीं है कट करने का। अगर इस तरीके का आपके पास ग्लास है जिसकी धारी हो तो आप इस तरीके से बड़े इजीली प्याज को कट कर सकते हो, बारीक बारीक कट कर सकते हो और अपनी जो रेसिपी है उसे बना सकते हो। बच्चे भी हॉस्टल में इस तरीके से ग्लास से कटिंग कर सकते हैं और बहुत इजीली ये कट हो जाता है। आपको किसी नाइफ़ की, किसी पिलर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अच्छा, अब आपको सैलेड अगर कट करना है खाने के लिए तो आप इसी ग्लास से मोटे मोटे कट कर लीजिए। ये देखिए कितने अच्छे से सैलेड के लिए भी आपका मतलब खाने के लिए कट जाता है। तो देखिए मैंने तीन तरीके आपको बताए कि आप किस तरीके से प्याज को कट कर सकते हो। तो इन तरीक़ों से आप अपने घर अपने प्याज को आसानी से चॉप कर सकते हैं। I hope आपको तीनों आइडियाज़ पसंद आए होंगे। पसंद आया हो फ्रेंड्स तो एक लाइक करना, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी को ये आइडियाज़ पता चल सके और वो भी इनका यूज़ कर सके। अब चलिए इन्हें हम निकाल लेते हैं और इनका मैं इस्तेमाल कर लूँगी सैलेड या सब्ज़ी में, जहाँ भी मुझे करना है। तो आप इनको ज़रूर यूज़ करना और ये बेहद यूज़फुल और बेहद सेफ़ तरीका है प्याज को कट करने का। अगर आप लर्निंग प्रोसेस में हैं या फिर आप न्यू हैं किचन में, कुकिंग में, तो आप इसे कर सकते हो। अच्छा, प्याज कट करने के बाद क्या होता है दोस्तों, हमारे हाथों में ना एक अलग सी स्मेल भी रहती है, उसका भी मैं तरीका आपको बताऊंगी। बट ये जो हमने प्याज के छिलके निकाले हैं इनका भी रीयूज़ मैं आज आपको बताऊंगी। आपको लेना है एक सेफ्टीपिन, ठीक है। सेफ्टीपिन लेने के बाद क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो हमने प्याज को छिलका निकाला था इसका जो वाइट पोर्शन है ना, इसको आपको ले लेना है, ठीक है। छिलका निकाल लेना है और इस तरीके से सेफ्टीपिन में आपको डाल लेना है। आप सोच रहे होंगे इसका मैं क्या करने वाली हूँ, तो इसका भी मैं बहुत अच्छा इस्तेमाल बताने वाली हूँ। वीडियो देखते जाइए तभी आपको समझ में आएगा। तो जितने भी मेरे पास इस तरह के वाइट वाले पोर्शन थे ना, उन सबको मैंने इसमें लगा दिया है। फ्रेंड्स, जो रेड वाला प्याज है ना, इसका स्मेल बहुत ज़्यादा तेज़ होता है। इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो छिपकली को भगाने के लिए। अगर आपके किचन में या जिस एरिया में छिपकली आती है तो आप इस तरीके से ना पिन में प्याज को डाल के इस तरीके से आप लटका दीजिए। आप देखोगे इसको देखते ही इसकी स्मेल से ना छिपकली आपके किचन में कहीं भी नहीं आएगी। ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल रेमेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना। और जो बाकी छिलके हैं उन्हें आप अपने गमले में डाल दो। इस तरीके से मैंने आपको प्याज के यूज़ भी बता दिए। अब रही बात इसके स्मेल को हटाने के लिए, तो इसके स्मेल को हटाने का बहुत सारा थी, बहुत सारा आइडियाज़ तो मैंने ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, ऑयल वाला, चम्मच वाला। चलिए एक और बताती हूँ टूथपेस्ट का। आप टूथपेस्ट ले लो, स्पेशली वाइट वाला ले लो और आपको इस टूथपेस्ट को लेना है और हाथों में थोड़ा सा रब कर लेना है। रब करते रहिएगा, थोड़ा सा पानी भी आप डाल सकते हो या ऐसे भी रब करो, पानी डालने से और अच्छा हो जाएगा। एंड then आप हाथों को वॉश कर लो, आपके हाथों से प्याज की जो स्मेल है वो चली जाएगी। अदरवाइज़ आप देखोगे ना प्याज की स्मेल जो है जल्दी नहीं जाती है, बट इससे ईजिली चली जाती है। तो टिप्स कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अब अगले टिप्स है फ्रेंड्स इस तरह के पर्स को लेके। अब ये लेदर का तो नहीं है, रेगजिन का होगा या लेदर का जो भी आपके पास है। ऐसे क्या होता है पर्स रखे रखे फ्रेंड्स काफ़ी गंदा हो जाता है या फिर उसकी शाइन चली जाती है। अब उसकी शाइन को वापस लाने के लिए, एकदम नया जैसा दिखने के लिए, उसकी गंदगी को साफ़ करने के लिए आपको वैसलीन लेना है और पर्स में रब करना है। देन एक कॉटन ले लीजिए या फिर टिश्यू पेपर ले लीजिए और इस तरीके से आप पोंछते जाइए। आप देखोगे आपका कॉटन या टिश्यू पेपर एकदम मतलब ब्लैक सा हो जाएगा और गंदगी जो दिखाई नहीं देती है ना पर्स में, वो ईजिली वैसलीन से छूट जाती है। आपके घर में जो भी इस तरह का पर्स होगा, वॉलेट होगा, रेगजिन या लेदर का, आप इस तरीके से वैसलीन से क्लीन करके देखना, एक तो उसकी सारी गंदगी निकल आएगी, साथ ही साथ एकदम चमकने लगता है जैसे आपने नया नया खरीद के लिया है। आपको देख के तो समझ में आ रहा होगा, आप पहले का थोड़ा देख लीजिए पिक्चर, अभी दीजिए देखिए। ये जो छोटे छोटे टिप्स होते हैं, टिप्स होते हैं ना फ्रेंड्स, ये हमारे लिए बहुत यूज़फुल होते हैं और हमें इन सब का पता होना भी ज़रूरी होता है। तभी हम अपने काम को आसानी से, स्मार्ट तरीके से और कम समय से और बचत से कर पाते हैं। तो ये टिप्स आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। इसमें से सबसे फेवरेट वाली आपको कौन सी लगी ये भी कमेंट्स करना ना भूलें।
अब फ्रेंड्स बात करते हैं कैंची और पेन की। अब आप सोचोगे कैंची और पेन का क्या काम है, देखते जाइए, बहुत यूज़फुल टिप्स है। अक्सर क्या होता है फ्रेंड्स, कैंची वगैरह जब हम पर्स में रखते हैं या कहीं रखते हैं ना, तो हमारे हाथों में लगने का डर होता है। ऐसा लगता है कहीं हम हाथ डालें पर्स में तो हमारे हाथों में ना लग जाए, या ड्राज में ही रखते हैं ना, कभी-कभी बाई चांस लगने का डर होता है। तो आपको करना क्या है, पेन ख़राब हो जाती हैं, उनकी ढक्कन कभी ख़राब नहीं होती। उनके ढक्कनों को आप इस तरह से लीजिए और इससे पैक कर लीजिए। अब ये देखने में भी अच्छा लगेगा और आपकी जो कैंची है ना वो किसी को लगने का डर भी नहीं रहेगा। तो है ना कमाल का आइडिया। तो आज की टिप्स आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। कहीं किसी पॉइंट पे पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you so much for watching my video. Bye bye.